फिर से स्वागत है। हम चर्चा कर रहे हैं मुलायम सिंह के जो बयान आ रहे थे और लगातार वो बयान बदल रहे हैं। प्रधानमंत्री ने भी आ, कहा कि मुलायम सिंह एक ऐसे सहयोगी हैं जो अपना समर्थन वापस ले सकते हैं, लेकिन उसके बाद मुलायम सिंह का जो बयान आया कि नहीं, वो समर्थन नहीं लेंगे। और पुष्पेंद्र, जो महत्वपूर्ण बात है जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि उन्होंने दो बातें कही। उन्होंने एक तो ये बात कही कि संबंध अभी इतने नहीं बिगड़े हैं कि प्रधानमंत्री इस तरह के बयान दे। फिर वो कहते हैं कि अभी इस वक्त ये समय नहीं है सही जबकि हम समर्थन वापस लें। और इसके साथ ही लगे वो कहते हैं कि समर्थन वापस लेने की ज़रूरत क्या है, सरकार जो है अब कुछ महीनों में के लिए है तो समर्थन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो वो एक तरफ कहते हैं नवंबर में चुनाव होने हैं, दूसरी तरफ कहते हैं कि ये तमाम स्थिति ऐसी बनी हुई है, और फिर कहते हैं ये बात। तो ये जो समर्थन को लेके जो स्वर बदल रहे हैं, सुर बदल रहे हैं, शब्द बदल रहे हैं।
देखिए दिलीप, मैं फिर एक बात अपनी दोहराऊंगा कि मुलायम सिंह के बारे में परसेप्शन मीडिया में जो भी हो और राजनीति में जो भी हो कि वो कुछ अटपटे बयान दे रहे हैं, मैं समझता हूं कि मुलायम सिंह बड़े मजे हुए खिलाड़ी हैं। मैं फिर कह रहा हूं कि तमाम सारी बातें कहते हैं कि समर्थन वापसी का कोई समय नहीं है, रिश्ते ख़राब नहीं हुए हैं, जो बात प्रधानमंत्री ने कही है। फिर ये भी कहते हैं धोखा दे रही है, चीटर है, फिर ये भी कहते हैं कि सीबीआई लगा रखी है, मेरे खिलाफ ईडी लगा रखी है। तो ये जितने बयान हैं, इन सारे बयानों से एक ही लब्बोलुआब है कि एक तो बेनी प्रसाद वर्मा से ये जो तलखी शुरू हुई, उस बेनी प्रसाद वर्मा को बाहर नहीं निकाला गया। मैंने कहा कि बेनी प्रसाद वर्मा ने अगर कोई बात कह दी थी और मुलायम सिंह उस पर नाराज थे तो इतना बड़ा मामला नहीं था कि आप उनकी बलि चाहते थे, बात माफी तलाफी में खत्म हो जाती। मुलायम सिंह इस वक्त उस छटपटाहट में है कि 2005 से लगातार मुलायम सिंह एक ऐसी सिचुएशन लाना चाहते थे जब केंद्र की यूपीए सरकार पूरी तौर से उन पर निर्भर हो। और ये वो वो डिसाइसिव घड़ी है डीएमके के बाहर जाने के बाद कि उनको ये समझ में आ गया है कि ये सरकार किसी भी हालत में उनके बगैर एक दिन नहीं चल सकती। मुलायम सिंह की जो बात कह रहे हैं, मैं समर्थन वापस लेने का सही समय नहीं है, फिर कहते हैं कि सीबीआई भी, ये किसी तरीके से इस वक्त तथाकथित देश की सबसे बड़ी राष्ट्रीय पार्टी, इस देश की सबसे बड़ी पार्टी को बहुत ओपनली ब्लैकमेल कर रहे हैं। और उस ब्लैकमेलिंग के पीछे उनका सबसे बड़ा मकसद है कि उत्तर प्रदेश में अखिलेश की सरकार की जिस तरीके से उनकी जो पॉपुलैरिटी है वो गिर रही है, कानून व्यवस्था का मामला है, मुस्लिम वोट बैंक उनसे खिसक रहा है, उसको रोकने की वो तमाम कोशिश कर रहे हैं। और जो तमाम ऐसे झूठे वादे उन्होंने मुसलमानों से किए थे और वहां की आम जनता से किए थे, उसमें से एक भी पूरा होता नजर नहीं आ रहा। अब ऐसे में उनको लगता है कि केंद्र सरकार अगर उनकी बात को सीधे तौर पर नहीं सुनती तो उसे डरा के, धमका के, उसको ब्लैकमेल करके किसी न किसी तरीके से इतने नजदीक लाया जाए कि बगैर मुलायम सिंह के ये सरकार एक दिन भी कोई फैसला ना ले। लिहाजा ये जो बयान बदल रहे हैं ये किसी से छुपे नहीं है। आप सोचिए कि मुलायम सिंह को पता है कि उत्तर प्रदेश में अयोध्या थी, मुलायम सिंह को पता है कि अडवाणी का उसमें क्या रोल था। मुलायम सिंह भरी महफिल में कहते हैं ये बात, और ये बात पब्लिक कहने की नहीं थी कि आप कहते हैं कि अडवाणी जैसे नेता ने कहा है और मैं जानता हूं अडवाणी जी झूठ नहीं बोलते, ये तो मैं समझ सकता हूं कि जो अडवाणी जी का दर्द है और जो मुलायम सिंह का दर्द है, दोनों एक ही कश्ती के सवार हैं।
जी
अडवाणी जी ने भी आज से कुछ महीने पहले जब मुंबई के अंदर अधिवेशन हो रहा था तो उसके बाद अपने ट्वीट किया था कि ना तो बीजेपी की और ना ही कांग्रेस की सरकार आ रही, सरकार बनेगी किसी तीसरे मोर्चे की और प्रधानमंत्री उसमें से बनेगा। यह कहने के पीछे उनका मकसद भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी राजनीति में मोदी को रोकना था।
जी।
लेकिन जिस तरीके से अडवाणी की तारीफ मुलायम सिंह ने की है, ये उस, उस, उससे ऐसा लगता है कि अडवाणी का दर्द और मुलायम सिंह का दर्द एक साथ है। मुलायम सिंह के पास समय कम है, मुलायम सिंह की जो सत्ता का केंद्र है उत्तर प्रदेश, वहां उनकी सत्ता खिसक रही है, वोट बैंक खिसक रहा है। ऐसे में उन्हें प्रधानमंत्री बनने की महत्वाकांक्षा अब से नहीं, पहले से है, आप जानते हैं। लिहाजा उनके बयान लगातार जो बदल रहे हैं वो पूरी तरह से कांग्रेस को दबाव में लेने की राजनीति के अलावा कुछ नहीं है।
जी, लेकिन लेकिन जब जी उन्होंने कहा है कि जो लोग भी कांग्रेस को समर्थन करते हैं या कांग्रेस की सरकार को समर्थन करते हैं, कांग्रेस उसे धोखा देती है। उन्होंने मसलन डीएमके के बारे में कहा, टू जी केस में देखिए डीएमके के साथ क्या हुआ, ए राजा के साथ क्या हुआ, उन्हें जेल भेज दिया गया। और उन्होंने कहा है कि ये जो सरकार चल रही है ये सीबीआई और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के भरोसे चल रही है, नहीं तो ये पार्टी ट्रस्ट वर्दी नहीं है जिस पर आप भरोसा कर सकते हैं। तो ये बहुत गंभीर मसले हैं।
दिलीप, मैं, मैं समझ गया, देखिए, देखिए, लेकिन
क्या मुलायम सिंह ये कह रहे हैं देश की जनता को, उत्तर प्रदेश की जनता को कि हमें इस पार्टी ने फंसा रखा है इसलिए हम समर्थन देने के मजबूर हैं?
लेकिन दिलीप, सबसे बड़ा सवाल यह है कि उत्तर प्रदेश का इतना कद्दावर लीडर अगर यह कह रहा है कि सीबीआई ने उसे फंसा रखा है, तो क्या मुलायम सिंह ने घोटाले किए हैं? क्या मुलायम सिंह ने कोई बहुत बड़ा करप्शन किया है?
नहीं, वो वो कहते हैं कि ट्रैप कर, ट्रैप, वो कहते हैं ट्रैप, जिस तरह से हरकेश जी, हरकेश जी, आप उनके शब्दों को अगर मैं आप, उन्होंने कहा कि Congress runs the government by controlling the Central Bureau of Investigation and Income Tax Department and was never a trustworthy party.
तो फिर किस बात का डर है? नहीं, मैं अगर, अगर
देखिए, उन्होंने ये बात जो कहा है, सवाल ये है कि ये जो भी लोग ये आरोप लगाते हैं कि सीबीआई है या जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट के सब तमाम ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये काम ऐसा क्या कर रहे हैं जिससे कि ये लोग परेशान होते हैं? ये कोई भी, हम मुलायम सिंह बात नहीं करते हैं। ऐसा हाँ ऐसा हाँ ऐसा ही ऐसा ही ऐसा ये लोग ये परेशान है कि ये सब पीछे, अगर मान लीजिए आपके पीछे सीबीआई लग जाए तो आप परेशान होंगे?
जो लोग भी ये आरोप लगाते हैं सरकार के ऊपर, चाहे कोई भी सरकार, आखिर वो क्या काम कर रहे हैं जिनसे वो परेशान होते हैं?
क्या करेंगे आप?
नहीं, जिनकी छवि है, एक सवाल ये भी उठता
हम
तो कुछ तो है तभी तो सीबीआई आपके पीछे लगी है।
है, आज नहीं कुछ नहीं भी है तब भी अगर सीबीआई रेड हो गया तो आपकी जो छवि है वो खराब होती है।
तो अच्छा मोर ओवर जो उदाहरण है ये हाँ ये,
दिलीप, लेकिन एक बात मुझे बताइए कि सीबीआई ने आज तक रेड ममता बनर्जी के खिलाफ क्यों नहीं की? ममता बनर्जी ने कभी क्यों नहीं कहा कि मेरे खिलाफ सीबीआई लगा रखी है?
ये
अगर कोई चोर की दाढ़ी में तिनका है और मुलायम सिंह को पता है कि उन्होंने क्या क्या किया है, उनको पता है कि सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है उन पर चार्जेस कितने सीरियस हैं, तो मुलायम सिंह अगर ये बात कह रहे हैं तो मुलायम सिंह भी तो ये मान रहे हैं कि मैं चोर हूँ, मैंने गड़बड़ की है।
इसका मतलब ये हुआ ना कि देखिए कोर्ट के आदेश से जहाँ पर भी जाँच हो रही है तो सीबीआई उस समय अगर कोर्ट के कहने से कोई काम कर रही है तो उस बात को आप सरकार के ऊपर क्यों डालना चाहते हैं?
चलिए एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आपसे जानते हैं इस बात को। एक बार फिर से स्वागत है Ghatna Chakra में। हम चर्चा कर रहे हैं मुलायम सिंह के जो नए राग हैं, वो कह रहे हैं अब मिड टर्म पोल यानी मध्यवर्ती चुनाव की बात वो कर रहे हैं। बीजेपी भी उनके राग में बिल्कुल कह रहे हैं कि नहीं, पूरे आसार हैं चुनाव के। और इधर टीएमसी प्रधानमंत्री से इस्तीफा मांग रहा है, मुलायम सिंह थर्ड फ्रंट बनाने की भी बात कर रहे हैं।
टीएमसी कैसे इस्तीफा
तृणमूल कांग्रेस ने प्रधानमंत्री से इस्तीफा का अल्पमत में सरकार है, वो इस्तीफा दे प्रधानमंत्री। हमारे साथ जेडीएस के प्रवक्ता हैं दानिश अली साहब, वो भी जुड़ गए हैं। और इससे पहले जो हम सवाल जिस पर हम बातचीत कर रहे थे कि मुलायम सिंह ने जो आरोप लगाए हैं कि सीबीआई और इनकम टैक्स के से प्रभावित किया जाता है या उस पर दब उससे दबाव बनाया जाता है और उससे ये सरकार चल रही है। हरिकेश जी ने कहा कि अगर कहीं ना कहीं आप सब कुछ आपका दुरुस्त है तो फिर आपको डर क्यों? पुष्पेंद्र, आपने भी यही कहा। मेरा सवाल है और ये सवाल मैं दानिश अली साहब से भी पूछना चाहता हूँ।
नेताओं के लिए सबसे बड़ी चीज़ होती है क्रेडिबिलिटी। राजीव गांधी के खिलाफ बफोर्स में एक आरोप लगे, उनको क्लीन चिट मिलने में दो दशक लग गए, उससे ज़्यादा। अमिताभ बच्चन के खिलाफ आरोप लगे, अब जाके उन्हें, अब वो कहते हैं उनके पिता नहीं रहे जो ये समझ सकते। तो जो लोग ऐसे होते हैं जिनकी एक छवि होती है, उनके खिलाफ आप मामला दर्ज दायर कर दीजिए। और हमारी जिस तरह की न्यायपालिका है, न्यायपालिका मतलब है कि जिस तरह जितना समय वो लेती है, जिस तरह से जिस स्लो पेस में सारा करोड़ों केस पड़े हुए हैं, ऐसी स्थिति में कोई भी राजनीतिक दल जो अगर वो पाक साफ ना भी हो, हो भी, तब भी उन्हें डर तो लगेगा ही।
देखिए, भारतीय राजनीति की विडंबना है कि हमारे यहाँ नेता जो भी हैं वो एक तो परसेप्शन क्या है उनके बारे में वो बहुत महत्वपूर्ण होता है, उनकी एक्चुअल में वो क्या है नहीं उसे किसी को लेना देना नहीं होता। और अगर आप बात कहें इसकी कि सीबीआई के माध्यम से या ईडी के माध्यम से या किसी और मामले में अगर आप देखें तो इसका सबसे बड़ा सफर तो खुद कांग्रेस रही है कि कांग्रेस के पिछले पैंसठ साल के इतिहास में नेहरू जी के जमाने में भी करप्शन हुआ, इंदिरा गांधी के जमाने में भी करप्शन हुआ, और जो राजीव गांधी जिन्हें मिस्टर क्लीन के नाम से कांग्रेस में जाना जाता था, उनसे उनकी सरकार गई, उनके सरकार के एक मंत्री ने उस मुद्दे के ऊपर सरकार छोड़ी, सरकार से बाहर पार्टी बनाई और फिर राजीव गांधी बाहर हुए। और उनके देहांत के बाद पता चला, वो भी सच है गलत नहीं जानते इस बात को, कि साहब उन्होंने कोई पैसा नहीं खाया, एक्स वाई जेड ने खाया। तो कांग्रेस कम से कम आज अगर चाहे डीएमके को, चाहे राष्ट्रीय वो तेलंगाना पार्टी है, एनसीपी है, तमाम सारे लोग हैं, तो मैं समझता हूं कि कांग्रेस या भारतीय जनता पार्टी केंद्र में जो दोस्त तथाकथित अपने आप को राष्ट्रीय पार्टी कहती है, अगर वो इस किस्म की राजनीति करेंगी तो मैं समझता हूं कि ये राजनीति नहीं, ये एक तरीके से आप सौदेबाजी करके वक्त काटने के लिए, सत्ता पे काबिज रहने के लिए हर वो इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे आप सत्ता में बने रहें।
एनसीपी है, एनसीपी है, टीआरएस है, चलिए।
लेकिन एक बड़े और लोकतांत्रिक देश के लिए यह सबसे ज्यादा निहायत शर्म की बात है कि आज कभी कोई आठ एमपी का जो दल है वो आपकी फॉरेन पॉलिसी बदलवा लेता है, कोई चार का दल है तो वो आपको अपने आप पैकेज लेने की बात करता है। आज ऐसा लग रहा है कि दिल्ली और राज्यों के बीच में एक लूट मची हुई है, जो जितना ब्लैकमेल कर ले वो उतना सत्ता का भागीदारी है। हर आदमी को सत्ता में रहना है और कांग्रेस को मैं समझता हूं ज्यादा बड़ी पार्टी है, पुरानी पार्टी है, इसको समझना चाहिए कि फौरी तौर पर तो जीत हो सकती है लेकिन देश की हार होगी इससे।
जी। जी दानिश अली साहब, आपकी पार्टी भी यूपीए टू को समर्थन दे रही है बाहर से, क्या आप भी इस बात से आपकी सहमति है कि कांग्रेस सरकार जो चला रही है वो सीबीआई और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के दबाव से चला रही है?
देखिए, ये तो एक आम चर्चा है, अभी तक आम चर्चा थी, अब जिनके बारे में चर्चा थी वो लोग, वो पार्टी, वो नेता खुद इस बात को बोलने लगे हैं।
और देखिए, जिस दिन डीएमके ने समर्थन वापस लिया, अगले दिन जो है सीबीआई जो है डीएमके के नेता के घर पहुँच गई। तो ये जो परसेप्शन बना हुआ है कि सीबीआई और I income tax department, enforcement directorate से दबाव बनवाओ और समर्थन हासिल करते रहो, इसमें कहीं ना कहीं कोई सच्चाई ज़रूर है। लेकिन
कोई ना कोई सच्चाई ज़रूर है। प्रधानमंत्री ने भी एक जो बात कही, उन्होंने भी जो बात कही है कि मुलायम सिंह उनसे शायद समाजवादी पार्टी समर्थन वापस ले सकती है, लेकिन उसके बावजूद भी सरकार पर कोई खतरा नहीं है। ममता जी चली गई, टीएमसी, डीएमके, जेवीएम जैसे कई पार्टियाँ, अगर हम आपको ताजा स्थिति इस वक्त दिखा दें कि क्या ताजा स्थिति है कि कांग्रेस इस वक्त कांग्रेस के पास 203 सीटें हैं और पहले 19 समर्थन टीएमसी का था जो अब नहीं है, डीएमके का 18 था जो अब नहीं है, जेवीएम का दो था वो अब नहीं है, एनसीपी के 9 बच गए हैं और एनसीपी के अलावा आरएलडी के 5, नेशनल कॉन्फ्रेंस के 3, जेएमएम के 2, मुस्लिम लीग के 2, केरला कांग्रेस के 2।
उनको मिल सकता है कि किसी के सीबीआई लगा दे।
ये कुल जो स्थिति है दो सौ पैंसठ में से अब 19, 18, 2 और 1, ये कुल पार्टी यूपीए छोड़ के जा चुकी है। और जो बाहर से समर्थन दे रही है पार्टी, समाजवादी पार्टी के पास 22 है, बहुजन समाज पार्टी के पास 21 है, आरजेडी के पास 3 है, जेडीएस के पास 3 है, एनपीएफ 1, बीपीएफ 1, एसडब्ल्यूपी 1, बहुजन विकास 1, डेमोक्रेटिक फ्रंट 1, एसडीएफ 1। ये कुल जो आंकड़े बनते हैं सरकार समर्थन वापसी के बाद, अब ये 280 के आसपास रह गए हैं जो समर्थन। इसमें से अगर मुलायम सिंह समर्थन वापस लेते हैं तो सरकार सीधा सीधा अल्पमत में आ जाता है।
259।
तो आ, कहीं ना कहीं बात बहुत साफ है कि ये जो तमाम दल हैं, जेडीएस हो या समाजवादी पार्टी हो या तमाम और भी जो समर्थन करने वाले दल हैं, उनको पता है कि सरकार अभी किस स्थिति में है और इसलिए वो बार्गेन कर रही है। दानिश अली साहब,
देखिए, मैं जो प्रधानमंत्री का कल का बयान है, मैं उसको इस संदर्भ में लेता हूँ कि अगर समाजवादी पार्टी या बहुजन समाज पार्टी, इनमें से कोई भी एक दल अगर समर्थन वापस लेता है तो सरकार ये नहीं बचेगी, ये कड़वा सच है। लेकिन ये तय कर लिया है प्रधानमंत्री ने और प्रधानमंत्री की पार्टी ने कि अगर शहीद होना है तो बहादुरी के साथ शहीद हो। और उनको मालूम है कि चुनाव जो है, जो मुलायम सिंह बार बार बोल रहे हैं कि नवंबर में चुनाव होगा, इसमें सच्चाई ये है कि कांग्रेस पार्टी खुद नवंबर में चुनाव कराने की इच्छुक है, क्योंकि मालूम है उनको कि जो उत्तर भारत के चार राज्यों में चुनाव होने हैं नवंबर में, उसमें उनकी हालत जो है अच्छी नहीं होगी। क्यों वो एक घायल अवस्था में जो है लोकसभा चुनाव में जाएँगे चार महीने बाद, उस जहाँ नाक कहीं नाक कटाई होगी, कहीं कान कटा होगा, कहीं आँख फूटी होगी, क्या फायदा उससे? तो इसलिए कांग्रेस पार्टी में एक बहुत ऊँचे स्तर पर यह चर्चा हो रही है और इस बात की संभावनाएँ हैं कि क्यों ना चार महीने पहले चुनाव करा दिया। नवंबर में और अप्रैल में क्या फ़र्क है?
जी तो आप ये कह रहे हैं कि ये कांग्रेस की अपनी जो अंद, अंदरूनी जो जो निर्णय हो रहे हैं या जो संकेत मिल रहे हैं उसको मुलायम सिंह कह रहे हैं।
बिल्कुल बेशक।
जी
और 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 प्रधान देखिए प्रधानमंत्री चाहते हैं आखिर वक्त तक लेकिन जो पार्टी है पार्टी में जो है ये मेजोरिटी मत है। इसीलिए मुलायम सिंह बार बार कह रहे हैं कि नवंबर में चुनाव होगा नवंबर में चुनाव होगा तैयार रहिए।
जी।
दानिश साहब, मेरा मेरा कहने का सिर्फ़ इतना मतलब है आपसे कि क्या आपको लगता है जो बात आपने कही है पूरी तरह से मैं उस बात को मानता हूँ, क्या आपको लगता है कि इस पूरे मामले में मुलायम सिंह और कांग्रेस के बीच में अंदरूनी तय हो चुका है कि मुलायम सिंह सरकार गिरा करके उत्तर प्रदेश में मैसेज देंगे कि एक भ्रष्ट और एक करप्ट और एक महँगाई बढ़ाने वाली सरकार को मैंने गिरा दिया, और इधर मनमोहन सिंह साहब कहेंगे कि रिफॉर्म ला रहा था, मैं तमाम देश को कंट्रोल कर रहा था, इन्होंने हमें चलाने नहीं दिया। तो दोनों का मकसद हो रहा है, लिहाजा दोनों के बीच में ये जो ये जो बयानबाजी है ये किसी खास मकसद के लिए है, आप ये कहना चाहते हैं?
देखिए मैं ये मैं आप आ, क्या समझ रहे हैं? मैं तो जो एक मेरा एनालिसिस है मैं आपको वो बता रहा हूँ। और करप्शन के मुद्दे पर सरकार वरकार से समर्थन वापस नहीं होने वाला क्योंकि इतना करप्शन हो गया इतना करप्शन हो गया कि उसका कोई अब मुकाबला नहीं है।
अब कोई मुद्दा नहीं है, आप ये कह रहे हैं कि अब कोई मुद्दा नहीं है,
नहीं नहीं मुकाबला नहीं है।
मैं, मैं, मैं
मुद्दा नहीं है, मुकाबला नहीं है।
नहीं मुकाबला नहीं है। मुद्दा तो करप्शन रहना है।
नहीं,
अबे भाई कांग, कांग्रेस का करप्शन पूरे देश ने देखा है और और
जी
मुँह से है चाहे मुद्दा हो या मुकाबला।
भारतीय जनता पार्टी जो साफ़ सुथरी कहती है अपने आप को
जी
मुँह है इसमें।
उसका करप्शन कर्नाटक में कर्नाटक में उसका करप्शन पूरे देश ने देखा है।
चलिए चलिए और भी बहुत सारे सवाल है दानिश अली साहब आपसे पूछेंगे छोटे से ब्रेक के बाद।